तो गाइज अगर आप iQOO Z6 Lite 5G phone लेने वाले हो या फिर लेने की सोच रहे हो स्पेशली गेमिंग के लिए, bgmi या फिर पबजी जैसे गेम के लिए, तो ये फ़ोन आपको बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए। और इस वीडियो में मैं आपको रीजंस बताऊंगा कि ये फ़ोन आपको क्यों नहीं लेना चाहिए। तो गाइज कुछ दिन पहले मैंने इस डिवाइस के बारे में अपने चैनल पे कुछ वीडियोज़ डाले थे और उन वीडियोज़ में मैंने इस डिवाइस के स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करा था और साथ में bgmi और पबजी मोबाइल के ग्राफिक सेटिंग सपोर्ट के भी बारे में बात करा था। और गाइज उन वीडियोज़ पे बहुत सारे बंदों के कमेंट्स आए थे और अभी आ भी रहे हैं। मतलब कि गाइज जो भी बंदा ये फ़ोन खरीद रहा है और उसको जो भी दिक्कत हो रहा है ये फ़ोन में स्पेशली गेमिंग कैटेगरी में, तो वो अपना जो दिक्कत है कमेंट्स में बता रहा है। और गाइज कितने बंदे अपने डाउट्स भी पूछते हैं, मतलब उनको जो भी डाउट रहता है इस फ़ोन के रिगार्डिंग, जैसे कि इस फ़ोन में जायरो डिले है या फिर नहीं, ऐसा कुछ क्वेश्चन रहता है तो वो लोग कमेंट्स में पूछ लेते हैं। तो गाइज अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये फ़ोन आपको क्यों लेना चाहिए और क्यों नहीं लेना चाहिए। तो गाइज अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हो, मतलब कि आपको सिर्फ एक 5G फ़ोन चाहिए और नॉर्मल यूजेज के लिए, तो ये फ़ोन आपके लिए एकदम परफेक्ट रहेगा, क्योंकि इसमें आपको एक नया प्रोसेसर भी मिल रहा है, मतलब स्नैपड्रैगन का फोर जेन वन प्रोसेसर है और 5G है और दाम भी कम है, साढ़े ग्यारह हज़ार के रेंज में। और साथ में आपको इसमें one twenty H Z refresh rate वाला डिस्प्ले भी मिल रहा है। तो ये अच्छी बात है, आप इसे नॉर्मल यूज़ के लिए ले सकते हो। लेकिन अगर आप इसे स्पेशली गेमिंग के लिए लेना चाहते हो तो ये फ़ोन बिल्कुल भी मत लेना, क्योंकि बहुत सारे बंदे इस फ़ोन को ख़रीद लिए हैं और ख़रीदने के बाद उनको जो भी दिक्कत आ रहा है वो कमेंट्स में बता रहे हैं। जैसे कि इस फ़ोन में सबसे पहला जो प्रॉब्लम है, इसमें जायरो डिले है, मतलब कि थोड़ा सा जायरो डिले है इस फ़ोन में। और अगर आप गेम में जायरो यूज नहीं करते हो तो ये आपको उतना बड़ा इशू नहीं लगेगा, आप ये फ़ोन ले सकते हो। लेकिन अगर आप एक कंप्लीट जायरो यूज़र हो तो ये फ़ोन बिल्कुल भी मत लेना, आपको बहुत दिक्कत आएंगी जायरो यूज करते टाइम। और गाइज इस फ़ोन का प्राइस भी पहले से थोड़ा सा इंक्रीज हो गया है, तो इस फ़ोन के प्राइस रेंज में अगर आप एक गेमिंग फ़ोन लेना चाहते हो तो आपके पास और सारे ऑप्शन भी है, मतलब कि आपको बहुत सारे ऐसे फ़ोन मिल जाएंगे जिसमें इस फ़ोन से अच्छा प्रोसेसर लगा हुआ है। तो गाइज आप बाकी सारे फ़ोन्स को भी देख सकते हो, लेकिन इस फ़ोन में एक ही चीज़ अच्छा है, इसमें आपको one twenty H Z refresh rate वाला डिस्प्ले मिल रहा है। लेकिन गाइज फ़ोन के गेमिंग परफॉर्मेंस में डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है। आपको पता ही होगा कि फ़ोन में जितना अच्छा प्रोसेसर लगा होता है उतना अच्छा उसका गेमिंग परफॉर्मेंस रहता है। तो सबसे पहले आपको यही देखना है कि किस फ़ोन में आपको सबसे अच्छा प्रोसेसर मिल रहा है उस रेंज में आप वही फ़ोन चूज कर सकते हो। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना।